तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे जितने भी स्पोर्ट्स स्पेशलिस्ट कैंडिडेट हैं इस देश के अंदर, उनके लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आई Indian Army में। हवलदार एंड नायब सूबेदार डायरेक्ट स्पोर्ट इनटेक है टू ऑब्लिक ट्वेंटी फोर का अंडर sports quota entry. तो इसको sports quota entry आप कहते हैं और एग्जैक्टली स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है। तो आइए समझते हैं क्या क्या इस एंट्री में है, क्या क्या चीज़ें हैं। काफ़ी बड़ी डिटेल है, ध्यान समझिएगा और अपने भाई दोस्त स्वयं आप बिल्कुल अगर इसकी एलिजिबिलिटी को मीट कर रहे हैं तो फॉर्म भरिए। बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, परमानेंट वैकेंसी है आपके लिए, परमानेंट जॉब है और बिल्कुल आप बढ़ चढ़ के इसके लिए पार्टिसिपेट करें। और बड़ा प्रोसेस सिंपल होता है, इसको आपको जो है जो नीचे एप्लीकेशन दिया अभी मैं दिखाऊंगा, उसका एक प्रिंट आउट लेना है ए फोर साइज़ में प्रॉपर तरीके से और उसको फिल करके आपको ईमानदारी से वहाँ पर भेजना है। Indian Army इनवाइट कर रही है, अनमैरिड मेल और फीमेल दोनों के लिए इसमें मौका है। आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन, आप पार्टिसिपेट किए हों इंटरनेशनल लेवल पे, जूनियर और senior, national championship, Khelo India games, youth game, कहीं भी आपने पार्टिसिपेट किया हो, ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल, नेशनल, खेलो इंडिया या यूथ गेम, एक अप्रैल 2022 से लेके 31 मार्च 2024 के बीच में कभी भी आपने पार्टिसिपेट किया हो, आपके लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। Indian Army में डायरेक्ट एंट्री है हवलदार एंड नायब सूबेदार की। स्पोर्ट्स की बात कर लें तो मोटा मोटा बता देता हूँ, एथलेटिक ट्रैक फील्ड इवेंट्स में मेन एंड वीमेन दोनों हैं, जिसमें 100 मीटर, 200 मीटर, 110 मीटर हर्डल है, 400 metre, 800 metre, 1500 metre, 20 kilometre race walk है, डेकाथलॉन है, 400 मीटर हर्डल है, 3000 मीटर एस एन सी है, हाई जंप है, ट्रिपल जंप है, लॉन्ग जंप है, जैवलिन थ्रो है, शॉर्ट पुट है, डिस्कस थ्रो है, हैमर है, थ्रो पोल है, वॉल्ट है। बाकी काइकिंग एंड कैनोइंग भी किया है तो मेन कैटेगरी के लिए है। स्पेसिफिक पोजीशन कैनोई की आपकी होनी चाहिए। आर्चरी की बात कर लें, तीरंदाजी मैन एंड वीमेन दोनों है, compound, recurve men and recurve जो है वीमेन के लिए। स्विमिंग में मेन की बात करें 50, 100, 200 metre back stroke, 100 metre, 200 metre जो है breast stroke, 200, 400, 800, 1500 metre free style और 200, 400 मीटर इंडिविजुअल मेडली। बास्केटबॉल के मेन में बात करें तो पोस्ट प्लेयर हों आप, फॉरवर्ड पॉइंट पे गार्ड हों। एंड सेलिंग में बात करें तो मैन एंड वीमेन दोनों आ रही हैं। Olympic and Asian games class में आपने कहीं भी पार्टिसिपेट किया हो। बॉक्सिंग में भैया मेन 71, 80, 92 प्लस 92, वीमेन में 50, 57 एंड 75 केजी आपका जो स्पेसिफिक पोजीशन मतलब इतने वेट के साथ आपने पार्टिसिपेट किया हो, national, international, youth games, Asian games, Khelo India, कहीं भी। Shooting men and women both, 50 metre rifles है, 10 मीटर है air rifle, 10 metre air pistol हो गया, 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल हो गया और ट्रैप एंड स्कीट हो गया। फिर ड्राइविंग मैन में जो है, ड्राइविंग मैन में जो है spring board and high board है। ट्रायथलॉन में मैन है, ट्रायथलॉन ऑब्वियसली फुटबॉल में मैन है, स्ट्राइकर या मिडफील्डर, वॉलीबॉल मैन है, मिडिल ब्लॉकर या अपोजिट हिटर या फिर सेटर हैं, कुछ भी आप हैं, कोई पोजीशन है। फेंसिंग मैन है, epee, foil, sabre, weight lifting men है, 49, 96, 102 के जी। जिम्नास्टिक आर्टिस्टिक मैन में ऑलराउंडर और रेसलिंग मैन वीमेन दोनों के लिए है, 60, 67, 77, 97, 130 के जी तक।
और फीमेल की बात कर लें तो 57, 65, 74, 86 के जी। वीमेन में भी वही है, 50, 57 and 62 and 76। Hockey forward men, winter games men, alpine and Nordic, handball men की बात करें left back, right back, centre back and goalkeeper. Rowing की बात करें men, sculls, sweep, kabaddi, left right raider, left cover men के लिए केवल है। Exceptional talent apart from the above mention event position category में ऑल्सो अप्लाई, मतलब इसके अलावा भी भाई कुछ कभी अचीवमेंट रहा हो इंटरनेशनल, नेशनल, खेलो इंडिया या फिर यूथ गेम्स में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन का ए फोर साइज का प्रिंट आउट ले लेना है, फॉर्मेट नीचे दिए हैं, एडवर्टीजमेंट भी दिखाऊंगा मैं नीचे। Non standard application form will be rejected, मतलब प्रॉपर ए फोर साइज में अच्छे से लेना है। The application form complete in the all respect signature, thumb impression, affixing proper photograph along with the educational and sport achievement document, मतलब जो भी डॉक्यूमेंट है एजुकेशन का, स्पोर्ट्स का, फोटोग्राफ सब प्रॉपर लगा के are to be submitted on the official address of Army Sports Control Board. Repetition of DAC from individual address और resubmission of the same document through different address is liable to be rejected. तो कोई फालतू काम नहीं, जो भी दिया है Army Sports Control Board postal address दिया भी हुआ है। Directorate of PT and sports, general staff branch, IHQ, आप MOD army, room number 747, A wing, Sena Bhavan, PO, New Delhi 110011। तो ये याद कर लो भैया, यहीं पे फॉर्म भर के बाकायदे आपको जो है ईमानदारी से जो है भेजना है। आइए आगे का प्रोसेस पढ़ते हैं। डायरेक्ट एंट्री है हवलदार और नायब सूबेदार, sports intake two oblique twenty twenty four. Application 1 जून से लेकर के 30 सितंबर तक जो है eligibility है। Submission of filled application form shall be commence from the first June, मतलब शुरू हो गया है ये और 30 सितंबर तक क्लोज, बड़ा लंबा समय देते हैं। डायरेक्ट एंट्री हवलदार की है। एज की बात कर लो 17.5 से 25 साल तक एज दिए हुए हैं, ठीक है ना, और इससे ज़्यादा एज ना होगा। इसको डेट ऑफ बर्थ में समझना चाहते हो तो 1 अक्टूबर 1999 से 30 सितंबर 2006 तक, ठीक है ना। Physical medical standard as per the service, as per the service norms. Educational qualification, minimum educational qualification will be matriculation, मतलब हाई स्कूल कम से कम आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। sports achievement बताई दी, individual should be medallist at junior senior level representing state, national, have represented country at international, कुछ भी इंडिविजुअल इवेंट में। Individual should be have represented state, country, national, international competition, junior senior level, team event में, मतलब टीम में हो, इंडिविजुअल हो। Individual should be a medallist in Khelo India games, youth games are above, मतलब पार्टिसिपेशन ही केवल नहीं चाहिए होगा, अगर आप जो है मेडलिस्ट भी होने चाहिए, ठीक है ना। बट अगर इंडिविजुअल आप should be have represented state, country on national international competition, medallist नहीं भी हैं तब भी चलेगा ओवरऑल, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान देना है। बट इंडिविजुअल में ज़रूरी, टीम इवेंट में तो ठीक है, बट इंडिविजुअल में आपका मेडलिस्ट होना है। डायरेक्ट मेडलिस्ट मतलब मेडल वेडल जीते हो कोई भी। एंट्री नायब सूबेदार की।
एज इसमें भी साढ़े सत्रह से पच्चीस साल है, वही एक अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी तीस सितंबर तक है बच्चा, ठीक है ना। Minimum educational qualification high school बता दिए। Sports achievement बताई दिए, individual should be winner of any medal in world championship, Asian championship, individual should be winner of any medal in Asian game, individual should be winner of any medal in C W G, world cup, कुछ भी भाई। Represented India twice Asian Games, Commonwealth Games, World Cup, represented India in Olympics. Women direct entry Havaldar, Naib Subedar, women who met the above mentioned QR similar to the made candidate may apply, वो भी कर सकते हैं। अनमैरिड मेल और फीमेल के लिए एलिजिबिलिटी है ये। डायरेक्ट हवलदार और नायब सूबेदार स्पोर्ट्स कोटे में। पे अलाउंसेस, पेंशन सब जान ही रहे हो, सेम चीज़ जैसे परमानेंट को जो व्यवस्था दी जाती वही व्यवस्था आपको ही प्रॉपर दी जाएगी। Deserving candidate would be called for the appear for the trial and designated army centres बुलाएंगे आपको। The candidate qualifying the physical fitness test, physical standard test and skill test will undergo medical examination. तो बुलाएंगे, पहले स्पोर्ट्स का टेस्ट होगा, फिर आपके फिटनेस स्टैंडर्ड सब टेस्ट करके फिर मेडिकल के लिए भेजेंगे, मेडिकल होके आपको सेलेक्ट कर लेंगे। हाइट अलग अलग है, जैसे कि वेस्टर्न हिमालयन में एक सौ तिरसठ रखे हैं, ईस्टर्न हिमालयन में एक सौ साठ है, वेस्टर्न प्लेन मतलब पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न कैटेगरी मेरठ, आगरा डिवीजन एक सौ सत्तर है। ईस्टर्न प्लेन में जो है उत्तर प्रदेश, ईस्टर्न का जो है बिहार, वेस्ट बंगाल और झारखंड की बात करें उड़ीसा वन सिक्सटी नाइन है। सेंट्रल प्लेन में जो है आपका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र, दादरा नगर हवेली, दमन दीव और एक सौ अड़सठ है, एक सौ छाछठ हो गया साउथर्न पार्ट में, गोरखा एक सौ सत्तावन हो गया, लद्दाखी भी एक सौ सत्तावन हो गया। वेट उसी के अनुपात में चाहिए। चेस्ट एक्सपेंशन आपका जो रहेगा पाँच सेंटीमीटर का रहेगा। रेस वही one point six kilometre, five minute forty five second में, नाइन फीट डिज क्वालिफाई है, जिग जैग बैलेंसिंग करना है। हाइट जो है वीमेन की, हाइट जो फीमेल की एक सौ बासठ है, वेट उसी के अनुपात में, ठीक है ना। बाकी रिलैक्सेशन यहाँ भी मिला हुआ है। इसमें भी वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ना, लेकिन आठ मिनट समय है। टेन फीट का लॉन्ग जंप है, नीड टू क्वालिफाई। वहाँ नाइन फीट था, यहाँ टेन फीट का है। टेन फीट का लॉन्ग जंप है लेकिन क्वालिफाई है, तीन फीट का हाई जंप है, नीड टू क्वालिफाई है, ठीक है ना। मेडिकल स्टैंडर्ड वही होगा जो physical fitness और फिजिकल स्टैंडर्ड वहाँ कर लेंगे, स्किल टेस्ट वगैरह, उसके बाद उनको मेडिकल बोर्ड के लिए भेज दिया जाएगा मेडिकल स्टैंडर्ड के लिए। Unfit candidate will be refer to the M H review के लिए, मेडिकल बोर्ड अपील के लिए जिसको आप लोग जाते हैं। तो इस तरह की पूरी प्रक्रिया वहाँ क्रमबद्ध तरीके से होगी। Candidate discharge from the Indian Army वो नहीं एलिजिबल होंगे, ध्यान रखिएगा। Candidate are bring to following document during the attending the sports trial. Photograph ले लेना, एजुकेशन सर्टिफिकेट जितने हैं सब ले लेना, हाई स्कूल से लेकर जहाँ तक पढ़े हो, डोमिसाइल सर्टिफिकेट जहाँ जिस राज्य से आते हैं, caste certificate, religion certificate, school certificate, character certificate, unmarried certificate सब लेके जाओ, ओरिजिनल फोटो स्टेट सारा, स्पोर्ट्स किट हो गया अपना, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा आप जो है, और ओरिजिनल लेके जाना पड़ेगा, मत समझना कि फोटो स्टेट लेके चले जाएं। Selection Procedure में application will receive only through post offline, offline post से भेजिए, आराम से पोस्ट से भेजिए। Short listing candidate will be based on the higher sports achievement, भाई लाजमी सी बात है, ज़्यादा अचीवमेंट वाले बुलाएंगे ही। Call up letter to be eligible short listed candidate will be sent to through the email and indicating date and time place for the selection. तो मेल आईडी वगैरह प्रॉपर भरना, ठीक है ना, मोबाइल नंबर सही डालना। All original certificate marksheet produce time of selection trial, सब ओरिजिनल मांगेगा जब सिलेक्शन ट्रायल पे आप लोग जाएंगे। Application is to be submitted A four size paper only as per the given format, only application form is to be forwarded, वही जाएगा, दूसरा कुछ नहीं जाएगा।
सिलेक्शन ट्रायल की बात कर लें तो ये भी शेड्यूल मिली जा रहा है। Respective schedule dates, candidate reporting at six hour without appropriate justification will not be permitted participate in the selection trial. Candidate should be clean shaven except sick candidate, ठीक है ना। तो सुबह छः बजे पहुंचना है, छः बजे से लेट नहीं हो सकते। प्रॉपर क्लीन से प्रॉपर हो गए। जो personal email ID mobile number is must, उसको प्रॉपर कैरी कर लीजिएगा। आधार कार्ड भी कैरी कर लेना अपने प्रूफ के लिए, बहुत ज़रूरी है। आधार कार्ड, पैन कार्ड तो इसे भी आपको हमेशा अपने पास रखना ही चाहिए। आगे दिखा देते हैं फॉर्म वाला फॉर्मेट आपको, ये रहा फॉर्म का फॉर्मेट, ध्यान से देख लो। Application for the sports quota unmarried meritorious, इसको प्रॉपर जो है बढ़िया से इसको आगे पीछे अच्छे पेपर में निकाल कर प्रॉपर इसको निकलवाइएगा, ड्राफ्ट करवा करके बाकायदे भर के साइन सिग्नेचर करके प्रॉपर एड्रेस वेड्रेस डाल के लिफाफे पे सिस्टम से भेजिए, कोई लापरवाही मत करिएगा। तो चलिए, बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, ये जानकारी आपको देनी थी। बहुत सारे बच्चे हैं इस देश में जो स्पोर्ट्स में बेहतर किए, उनके लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी है। बिल्कुल अपने भाई दोस्त को गाइड करिए। आर्मी वाले बच्चे लगे हैं इस समय लगातार अपने, आ, फेज टू के टेस्ट के लिए, फिजिकल के लिए, साइकोमेट्रिक और मेडिकल के लिए। MKC में भी ज़बरदस्त बच्चे लगे हैं, इसका भी सुझाव जरूर लोगों तक पहुँचाइए। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।